हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? तो पिछले क्लास में अपन ने प्रोनाउन चालू किया था, नाउन का भी प्रो वर्जन। ओके, प्रोनाउन क्यों जरूरी था ये मैंने आपको बताया था। प्रोनाउंस क्या होता है, प्रोनाउन क्या होता है, उसकी डेफिनेशन मैंने आपको बताई थी, और कितने टाइप्स के प्रोनाउन होते हैं ये भी मैंने आपको बताया था। जिसमें से सबसे पहला था पर्सनल प्रोनाउन, मतलब जब किसी इंसान, जानवर या किसी चीज के नाम को आप रिप्लेस करते हो तो अपन लगाते हैं पर्सनल प्रोनाउन। ठीक है, जैसे I, we, our, he, she, it, ये सारे के सारे क्या थे, पर्सनल प्रोनाउन। पर्सनल प्रोनाउन में भी मैंने आपको बोला था कि तीन पर्सन होते हैं, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। फर्स्ट पर्सन कौन? फर्स्ट पर्सन वो जो बात अपनी कह रहा है, सेकंड पर्सन वो जो सुन रहा है, और थर्ड पर्सन वो जिसके बारे में बात हो रही है। यस, कल मैंने एक एग्जांपल से आपको बताया था। चलो, तो आज भी अपन इसी को first person, second person, third person को अच्छे से जानते हैं। उसके बाद अपन देखेंगे पोसेसिव प्रोनाउन क्या होता है। बस आज का छोटा सा लेक्चर होगा, यही पढ़ना है, तो चलो जल्दी से शुरू करते हैं। चलो, तो first person, second person, third person, जैसे मैंने आपको बताया, जो अपनी बात बोल रहा है वो फर्स्ट पर्सन, ठीक है, जिसके बारे में जो बात सुन रहा है वो सेकंड पर्सन, ठीक है, और जिसके बारे में बात हो रही है वो थर्ड पर्सन। अब देखो, फर्स्ट पर्सन में आता है I, me, mine, we, us, our, मतलब मैं अपने बारे में बात कर रहा हूं, ठीक है। फर्स्ट पर्सन मतलब जो सब्जेक्ट है वो अपने बारे में बात कर रहा है। अगर मैं अकेला हूं तो मैं क्या यूज करूंगा, आई या फिर मी या फिर माइन। और मेरे साथ कोई और भी है तो मैं क्या यूज करूंगा, वी, अस, अवर। जैसे अगर मैं और सिस्टर हैं, हम दोनों पढ़ाते हैं, मैं क्या बोलूंगा, we are teachers. Are you getting my point? तो हम टीचर हैं। तो जब भी एक से ज्यादा हैं, दो तीन लोगों की अपनी खुद की बात कर रहा हूं मैं, अगर मैं और हमारे साथ जो भी हैं, तो अपन क्या यूज करेंगे, वी, अस, अवर। मतलब जब हम, हमें, हमारा यूज करना है तो हम क्या यूज करेंगे, वी, अस, अवर। और जब भी मैं, मुझे, मेरा यूज करना है तो मैं क्या यूज करूंगा, आई, मी और माइन। अब उसमें भी इन तीनों को कब यूज करना, आपने ये तो बता दिया सर कि जब मैं अकेला हूं तो ऊपर के तीनों में से कोई यूज करना है, और जब मेरे साथ और भी कोई है तो नीचे के दो तीनों में से कुछ यूज करना है, ठीक है, वी एस अवर में से। उन तीनों में से भी कब किसको यूज करना है बताऊंगा, ज्ञान की बात, इसके बाद आपको ज्ञान की बात बताऊंगा, तो टेंशन मत लो, ठीक है। फर्स्ट पर्सन मतलब जो खुद की बात कर रहा हो। अब कैसे यूज कर सकते हो, जैसे I am a teacher, या मैं टीचर हूं, आपको पढ़ा रहा हूं इंग्लिश, यस और नो, आपका सौरभ सर, तो मैं टीचर हूं, I am a teacher, तो ये आई क्या हो गया, पर्सनल प्रोनाउन, वो भी फर्स्ट पर्सन का। This batch belongs to me, ये बैच अभी आप लोग जो पढ़ रहे हो AISSEE की बैच, ये बिलोंग करती है मेरे से, ठीक है। This batch belongs to me, मेरी बैच है ये। Are you getting my point? चलो, we are team of four players, हम लोग चार लोगों की टीम है। We are a team of four players. देखो कैसे प्रोनाउन यूज हो रहा है ना, आई की जगह मैं क्या यूज कर सकता था, Saurabh is a teacher, but नहीं, मैंने क्या यूज किया, I am a teacher, Saurabh की जगह आई यूज किया।
This bench belongs to me, या ऐसे भी बोल सकता था this bench belongs to Saurabh Agarwal. तो वहाँ की जगह मैंने क्या यूज किया, मी। अब बहुत सारे लोग की बात हो रही है, चार चार प्लेयर की बात हो रही है, तो आई मी यूज नहीं आएगा, क्या यूज आएगा, या तो वी, अस या अवर, ठीक है। तो वी यूज किया अपन ने, we are a team of four player. जैसे अपन अगर चार लोग की टीम है तो मैं बोलूँगा कि हमारी जो टीम है वो कितने की है, चार। हमारी, हमारा जब भी यूज करना है विल यूज वी. जब भी हम, हमें, हमारा यूज करना होगा तो we will use we, us and our, ठीक है। चलो, वी ऑल आर फ्रेंड्स, हम सब दोस्त हैं, आप और मैं, हम लोग सबको ही दोस्त हैं, वी ऑल आर फ्रेंड्स। तो आई, मी, वी एंड वी, ये सबका मैंने आपको यूज बता दिया फर्स्ट पर्सन में। अब सेकेंड पर्सन मतलब जो सुन रहा है, जैसे you all are my students, मैं आप लोगों को कह रहा हूं, यू, हाँ भैया you, Motu Patlu, okay, and Doraemon, Sisi Manu, all you are my students, आप सब मेरे स्टूडेंट्स हो। तो मैं बोल रहा हूं, लेकिन किसके बारे में, आपके बारे में जो सुन रहा है, तो you belongs to the second person. Your class will start at 5 PM, तुम्हारी क्लास 5 बजे स्टार्ट होगी। तो योर, तुम सबकी, तुम सबकी, देखो तुम एक अकेले को जब मैं बोल रहा था तो मैं यू बोल रहा था, यू आर माई स्टूडेंट, ठीक है। बट अब एक को नहीं बोल रहा, आप सबको बोल रहा हूं, तो आप सबकी क्लास स्टार्ट होगी 5 बजे, तो मैंने क्या यूज किया, your, Y O you are, clear. चलो नाउ, तो you and you are अपन यूज करते हैं सेकेंड पर्सन के लिए। थर्ड पर्सन के लिए ही, शी और इट, जैसे मतलब जब भी तुम, तुम्हें, तुम्हारा कहना होगा, we will use you and your. Now third person के लिए ही, शी, इट, जिसमें से ही, शी अपन किसके लिए यूज करेंगे, वह, उसे, उसने। किसी थर्ड पर्सन की बात कर रहे हैं ना, उसने मेरे साथ ऐसा किया सर, उसने मेरे को मार दिया सर, उसने मेरा बैग ले लिया सर, उसने मेरा चॉकलेट ले लिया, मेरी पेंसिल तोड़ दी। तो उसने, जब भी उसने यूज करना हो, सर उसे पनिश करो, सर वो बहुत बदमाश लड़का है, ठीक है, वह बहुत ही ईमानदार इंसान है। देखो किसी और के बारे में बात कर रहे हैं, मैं तुमको बता रहा हूं किसी और के बारे में, वह बहुत ईमानदार लड़का है सर, उसने मेरी पेन तोड़ दी। आप मेरे को बता रहे हो किसी और के बारे में, थर्ड पर्सन के बारे में, तो अपन क्या यूज करेंगे, ही, शी, इट। तो जब भी वह, उसे, उसने यूज करना है, then we will use ही और शी। ही जब भी मेल होगा, सी जब भी फीमेल होगा, पता है ना ही और शी तो चलो। और इट जब नॉन लिविंग थिंग है तो उसके लिए ही शी तो यूज करेंगे नहीं, तो किस क्या यूज करेंगे अपन, इट, यह, इसे, इसका। देखो वह, उसे, उसका जब कोई इंसान होता है या जानवर होता है तो अपन बोलते हैं, लेकिन कोई नॉन लिविंग थिंग है कि ये पेन किसका है, ये माउस उसका है, ठीक है, उस, उ, उसका है, उसने आपने बोला उसका, क्यों, क्योंकि वो इंसान था। बट अगर किसी चीज के बारे में बोले तो अपन क्या क्या बोलेंगे, यह, यह पेन मेरा है, यह, क्योंकि नॉन लिविंग थिंग है। जब भी नॉन लिविंग थिंग होगा कोई चीज तो what we will use, we will use it. Clear.
जैसे he is a good boy ये बहुत ही अच्छा लड़का है तो ही लड़का था तो ही। बट अब कोई चीज़ के बारे में बताना है कि बहुत एक्सपेंसिव है, भैया ये मोबाइल बहुत एक्सपेंसिव है तो इट इज़ वेरी एक्सपेंसिव तो मैंने क्या यूज़ किया यहाँ पर? इट यूज़ किया। ठीक है क्या? इट इज़ वेरी एक्सपेंसिव ये बहुत एक्सपेंसिव था। नॉन लिविंग थिंग है तो ही सी यूज़ करना नहीं है तो क्या यूज़ करेंगे? इट यूज़ करेंगे। समझ में आ गया? तो ही she it कब यूज़ करना है, ये चमक गया। यू योर कब यूज़ करना है, ये भी चमक गया। अब अपन को बताना है आई मी माइन में से कब कौन सा यूज़ करें वी अस आवर में से कौन सा यूज़ करें, ठीक है? तो वो जानने से पहले मैं आपको एक पॉजिटिव नाउन और बता देता हूँ। पोसेसिव प्रोनाउन क्या होता है? पॉसेसिव आपने सुना होगा कई बार आ, बो, बोला जाता है ना कई लड़कों के लिए बोला जाता है कि बहुत ज़्यादा पॉसेसिव है वो अपनी गर्लफ्रेंड को लेकर के। क्यों? मतलब भैया वो जानता है कि भैया ये मेरी गर्लफ्रेंड है, किसी और से बात करेगी पैर हाथ तोड़वा दूँगा उसके। तो पॉजेसिव हो गया वो मतलब कि भैया वो अपना हकदार समझ रहा है कि या भैया ये मेरी प्रॉपर्टी है है कि नहीं? तो पॉजेसिव पॉसेसिव प्रोनाउन मतलब कि जब आप किसी चीज़ के ऊपर अपना हकदार जमाओ, ठीक है कि ये भैया ये मेरी है, ये तुम्हारी है, ये उसकी है, तब अपन क्या यूज़ करेंगे? Possessive pronoun. This pronoun shows possession, आपका पोजीशन बताता है किसी चीज़ के ऊपर, ठीक है? It refers to like our, mine, our, ours, ये सारी चीज़ों को यूज़ करता है कौन? पॉजेसिव प्रोनाउन, ठीक है क्या? देखो अभी मैं आपकी सारी पॉजेसिव प्रोनाउंस यहाँ पर लिखूँगा, डोंट वरी। जैसे edu mansion, हमारे चैनल का नाम चेंज हो गया है, आपने पहले देखा होगा सॉल्यूबल साइंस लिखा हुआ था, ठीक है, तो वो यूट्यूब चैनल का नाम चेंज हो चुका है edu mansion, I I T JEE NEET या फिर edu mansion soluble science, ये edu mansion Sainik and Navodaya. तो ये चैनल मेरा है, मैं क्या बोल रहा हूँ कि भैया ये चैनल, ये जो आपको चैनल दिख रहा है ये चैनल मेरा है, मैं अपना हकदार वो जमा रहा हूं उसके ऊपर कि भैया ये मेरा है, मैं पोजीशन दिखा रहा हूं, तो ये कौन सा हो गया, मेरा वर्ड क्या हो गया, पॉसेसिव प्रोनाउन हो गया। जैसे अगर मैं बोलूं we are going to start our class, हमारी क्लास हम स्टार्ट करने वाले हैं, तो हमारी क्लास, तो अवर क्या हो गया, पॉसेसिव प्रोनाउन हो गया। This book belongs to mine, ये बुक मेरी है, ये बुक का मालिक मैं हूं, तो this book belongs to mine. His bike, उसकी bike is older than ours, तो यहां पर दो दो पर्सनल प्रोनाउन है, उसकी बाइक और अपनी बाइक, दो दो पोजीशन बता रहे हैं, एक तो उसके ऊपर पोजीशन बता रहे हैं और एक अपने ऊपर। तो यार ये तो वर्ड से समझ में आ रहा है, पॉजेसिव प्रोनाउन मतलब जो पोजीशन दिखाए, मेरा, तेरा, उसका, इसका। Are you getting my point? चलो अब पॉजेसिव प्रोनाउन कब में कैसे क्या क्या चीज को यूज करते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा सारे एग्जांपल्स के साथ। जैसे देखो अब पर्सनल प्रोनाउन में ही आप मान सकते हो एक तरीके से पॉजेसिव प्रोनाउन को भी, ठीक है, जब आप मेरा, तेरा, उसका ऐसे बात कर रहे हो तो, तो अब कब किसको कैसे यूज करें, जब कोई चीज सब्जेक्ट के जैसे यूज हो, ऑब्जेक्ट के जैसे यूज हो और पोजीशन के जैसे यूज हो। अब आप बोलोगे सर सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट क्या, ये स्टार्टिंग के जो स्टार्टिंग में आए वो सब्जेक्ट, बाद में जो आता है वो ऑब्जेक्ट। मतलब जो बात कर रहा है वो सब्जेक्ट, जिसके बारे में बात हो रही है वो object. Are you getting my point? Action, action कौन कर रहा है वो आपका सब्जेक्ट हो गया, और एक्शन किसके ऊपर हो रहा है वो ऑब्जेक्ट। बात समझ में आई? जैसे अगर मैं कुछ भी बोलूं I am Saurabh Agarwal, तो आई जो है वो क्या हो गया? सब्जेक्ट, और सौरभ अग्रवाल क्या हो गया? ऑब्जेक्ट। I am, मैं हूँ, हूँ कौन? मैं। तो मेरे ऊपर काम हो रहा है कि मेरे ऊपर बताया जा रहा है कि मैं हूँ, ठीक है, तो मैं क्या हो गया? सब्जेक्ट। मैं हूँ, क्या हूँ? सौरभ अग्रवाल, है कि नहीं? तो वो क्या हो गया? Object. Are you getting my point? Subject और ऑब्जेक्ट क्या होता है? तो जब भी सेंटेंस में सब्जेक्ट के जैसे यूज हो, then you will, you will use I, we, you, they, he, she, it. Are you getting my point? और जब भी ऑब्जेक्ट के जैसे यूज हो, स्टेटमेंट के बाद में आए, तब आप कैसे यूज करोगे? Me, us, you, them, him, her, it. Are you getting my point? और जब भी पोजीशन के जैसे यूज हो तो वहीं पर आपका आ जाएगा my, mine, our, ours, your, yours, this, this, their, theirs, his, her, hers या इट्स। आप देखो जैसे एग्जांपल्स बता, एग्जांपल बता रहा हूँ, I am Saurabh Agarwal, तो आई सब्जेक्ट के जैसे यूज हुआ तो मैंने क्या यूज किया? I. This book belongs to me. अब देखो लास्ट में आया, ऑब्जेक्ट के जैसे यूज हो रहा है। This book subject हो गया, जिस बुक के, के ऊपर बात करी जा रही है, belongs to me. Are you getting my point? तो मैं क्या हो गया? ऑब्जेक्ट। तो जब भी ऑब्जेक्ट के जैसे यूज हुआ तो मी यूज हुआ। मैंने बोला था ना कि मैं आपको बताऊँगा कब आई यूज होगा, कब मी यूज होगा और कब माइन। और जब पोजीशन दिखाना हो तब आप क्या यूज करोगे? माई और mine. Are you getting my point? Same वैसे ही हम लोग हैं, we use किया मैंने जब सब्जेक्ट के जैसे यूज हो रहा था। ये चीज जब ऑब्जेक्ट के जैसे यूज होगा तो अस, ठीक है, अस बोलोगे। और फिर जब अपन को पोजीशन दिखाना होगा तो अवर या फिर अवर्स, ठीक है। Our class will start at 5 PM. Position बता रहा हूँ, अवर क्लास, हमारी क्लास स्टार्ट होगी 5 बजे शाम के। कंफ्यूजन कोई नहीं ना? पक्का? चलो चमक रहा है ना सब चीज सेम। देखो जैसे I like Apple subject के जैसे यूज हुआ है, वी आर हैप्पी हम सब खुश हैं, you are wrong आप गलत हैं, ठीक है, they play cricket वो सब क्रिकेट खेलते हैं, he is stupid stupid है कोई बात नहीं, शी is beautiful सुंदर है, ठीक है, it has came to an end चीजें खत्म होने वाली हैं, it has came to an end. देखो इन सब में आपने क्या यूज किया? I, you, I, we, you, they, he, she, it. कब यूज किया? जब ये स्टेटमेंट के आगे आ रही हैं, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट के जैसे यूज हो रही हैं। अब जब ऑब्जेक्ट के जैसे यूज होंगी, देखो he is talking to me, अब ही भी प्रोनाउन है लेकिन ये ही यहाँ पर कैसा है? सब्जेक्ट के जैसे, तो क्या यूज किया आपने? ही।
He is talking to me, object के जैसे यूज हुआ तो मैं आई नहीं यूज करूंगा, क्या यूज करूंगा, मी। ये छोटी छोटी बातें याद रख लो, पेपर बहुत आसान आता है, क्वेश्चंस भी कराऊंगा, ये पूरे थ्योरी खत्म होने के बाद आपको पूरे Previous Year Questions कराऊंगा, बहुत सारे क्वेश्चंस कराऊंगा, तो आप टेंशन मत लो बिल्कुल भी, मैं हूं ना, तो क्या गम है यार, कोई गम नहीं है। अब बहुत इजी आता है जो मैं आपको बता रहा हूं ना, अगर ये बात आपने समझ ली भैया इंग्लिश का एक क्वेश्चन नहीं छूटेगा, गारंटीड दे रहा हूं, गारंटी दे रहा हूं, ठीक है क्या। आपको Previous Year Questions भी कराऊंगा, सैंपल Papers दूंगा और एग्जाम्पल क्वेश्चंस दूंगा, एक्सरसाइज दूंगा, मॉडल दूंगा, आप क्या बच्चे की जान लोगे, हैं। चलो नाउ सॉल्युबल साइंस, मतलब पहले का बना हुआ है मेरा सॉल्युबल साइंस, सब यहाँ पर लिखना पड़ेगा edu mansion भैया, edu mansion, E D U M N S I U N, edu mansion is concerned about us. अब आप लोग बोलोगे ना कि हाँ भैया edu mansion हमारा बहुत ख्याल रखता है, इज कंसर्न्ड अबाउट अस। आपने अस यूज किया क्यों, क्योंकि बाद में आया, ठीक है। I am talking to you, you दोनों में सेम होता है, चाहे सब्जेक्ट के जैसे यूज करो चाहे ऑब्जेक्ट के जैसे यूज करो, यू यू ही रहता है, वो चेंज नहीं होता, आप देख सकते हो। Yes, now cricket is played by them, देखो देम यूज हुआ, ठीक है, दे प्ले क्रिकेट, तो दे अगर सब्जेक्ट के जैसे यूज होता तो दे आता, लेकिन अब कैसे यूज हो रहा है, ऑब्जेक्ट के जैसे, तो cricket is played by them. समझ में आ रहा है कितना इजी है, कहीं पर गलती आप समझ जाओगे, कहीं कोई कुछ बोला अरे यहाँ ये नहीं आएगा यहाँ ये आएगा, सौरभ सर ने बताया था। रटने की कोई आवश्यकता नहीं, आप लोगों को ये बात समझ में आ रही होगी कि कुछ रटने की जरूरत नहीं है, जो बता रहा हूं जैसा बता रहा हूं दिमाग में फिट कर लो, एक मार्क्स नहीं कटेगा, ये गारंटीड है, ठीक है। चलो, give this copy to him, उसको दो, अगर ऑब्जेक्ट जैसे क्या आता तो क्या यूज करते ही, ठीक है। चलो, give this copy to him, उसको कॉपी दो, तो यहां पर कैसे यूज आ गया, हिम। अब पॉजेसिव बता रहे हैं तो देखो दिस इज माई पेन, मेरा पेन है। Are you getting my point? चलो, वैसे तो दिस भी प्रोनाउन है, कौन सा प्रोनाउन है ये मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। क्या एक स्टेटमेंट में एक से ज्यादा प्रोनाउन हो सकते हैं, एक से ज्यादा नाउन हो सकते हैं, एक से ज्यादा वर्ब हो सकते हैं, एक से ज्यादा एडवर्ब हो सकते हैं, एडजेक्टिव हो सकते हैं, तो आपको टेंशन लेने की बात नहीं है। एक स्टेटमेंट में कितने भी चीजें आ सकती हैं, पार्ट्स है। या एक, एक गाड़ी में दो दो टायर होते हैं ना, जरूरी तो नहीं है कि सब चीज एक ही हो। हाँ, इंजन एक ही होता है, लेकिन टायर तो दो हो सकते हैं, ब्रेक दो हो सकते हैं, है कि नहीं? हेडलाइट आगे पीछे दो तीन, जितनी लगानी लगा लो भैया, आप, आपकी गाड़ी आपकी मर्जी। चलो, we are going to start our presentation, हमारा presentation. My business is my business, none of your business. आपने वो रेस 3 देखी होगी, उसका डायलॉग था ना, my business is my business, none of your business. तो हमारा बिजनेस हमारा बिजनेस है, तुम्हारा बिजनेस नहीं है। चलो, now give this book to him, ये बुक उसको दे दो।
Give his book, sorry his, his book, उसकी बुक, हिज के बारे में बात कर रहे हैं, उसकी बुक, आपको पोजीशन दिखा रहे हैं कि भैया ये बुक किसकी है, उसकी है। Give this his book to him, उसकी बुक उसको दे दो। This is our school, हमारा स्कूल है। चमक गया ये चीज। सब्जेक्ट के जैसे यूज कब करना है, ऑब्जेक्ट के जैसे यूज करना है कब करना है, और पॉजिटिव में कैसे यूज करना है, ठीक है। आई, मी, माइन या माई कब यूज करना है समझ में आ गया। I object, me, sorry I subject, me object, और माई या फिर माइन कब यूज करोगे एज अ पोजीशन। तो आपको स्टेटमेंट पढ़ के समझ में आएगा, अच्छा पीछे लग रहा है तो आई नहीं आ सकता, मी आएगा, अच्छा आगे लग रहा है तो आई आएगा, वी आएगा, यू आएगा, दे आएगा, ही she it आएगा। Are you getting my point? चमक गया। तो ये पूरी चीजों को नोट डाउन कर लेना अच्छे से, ठीक है। ये जितनी भी चीज यहाँ पर लिखी हुई है इन सब चीजों को नोट डाउन कर लेना एंड प्रॉपर तरीके से रिवाइज करते जाना। वैसे मैं आपके लिए माइंड मैप लाऊँगा जिसमें आपकी सारी चीजें रिवाइज होंगी। चलो, तो ये लेक्चर आपका ऑलरेडी थोड़ा बड़ा हो चुका है, लेकिन कोई बात नहीं, अब नेक्स्ट क्लास में अपन इसके आगे का पढ़ेंगे। तो तब तक के लिए हँसते रहो, मुस्कुराते रहो और देखते रहो सौरभ सर की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।